नमस्कार दोस्तों, gate mantra में आपका स्वागत है। चलिए तो अभी तक हम इससे पहले वाले वीडियो में प्रिंसिपल स्ट्रेस strain principal stresses देख चुके हैं, ठीक है, कैसे कैलकुलेट करते हैं। I think आपने उसके सारे फार्मूले नोट किए होंगे, ठीक है, और उससे रिलेटेड गेट और IES के क्वेश्चन भी आपने किए होंगे, ठीक है। तो प्लीज़ यदि आपने नहीं किए हैं तो आप <clears throat> पहले उनके फार्मूले लिखें। फार्मूले लिखने के बाद आप उसको एक बार थोड़ा सा रिवाइज़ करें। रिवाइज़ करने के बाद फिर आप गेट के क्वेश्चन लगाएँ, ठीक है। ये प्रोसीजर यदि आप फॉलो करेंगे तो आपके सिलेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको ये सब्जेक्ट को अंडरस्टैंड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। Are you getting this? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं strain, ठीक है। तो today we are going to discuss about the strain. अब strain होता क्या है ये समझ लेते हैं पहले सिंपल वर्ड्स में। तो सिंपल वर्ड्स में यदि हम समझें तो आप इसको कभी भी ऐसा नहीं बोलेंगे कि change in length by original length, ठीक है, आप ये कभी नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो जब भी आपसे कोई strain पूछता है तो आप ये बोलो कि ये मेरा कोई ब्लॉक था, let's say कि ये मेरा ओरिजिनली कोई ब्लॉक था, इस ओरिजिनल वाले ब्लॉक पर आपने क्या कर दिया, कोई पी अमाउंट ऑफ फोर्स लगाया, let's say उसका इनिशियल लेंथ था एल, ठीक है। अब इस फोर्स पी की वजह से उसमें कुछ डिफॉर्मेशन हो गया, तो let's say कि मैंने उसका बोला कि लेंथ वाइज, ठीक है, उसमें कुछ, उसकी लेंथ में कुछ चेंज आ गया, तो बोले लेंथ में कितना चेंज आया, तो बोले हमने बोल दिया कि अभी जो उसका लेंथ है पहले वाले लेंथ से कितना है, थोड़ा सा चेंज है, और उस लेंथ को मैंने क्या बोल दिया, एल वन, ठीक है। तो चेंज इन कॉन्फ़िगरेशन मतलब क्या, हम कॉन्फ़िगरेशन इसलिए बोलते हैं क्योंकि आगे चलकर हम वॉल्यूम में भी चेंज बोलेंगे, तो वॉल्यूम में तो चेंज कोई होगा नहीं, इसलिए हम यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन की चेंज की बात कर रहे हैं, ठीक है, ना कि किसी पर्टिकुलर पैरामीटर की, ठीक है। हम ये बोलें कि कॉन्फ़िगरेशन में क्या चेंज आया। If we discuss about the length तो लेंथ की करस्पॉन्डिंग बात करेंगे, यदि हम ब्रेड्थ की करस्पॉन्डिंग बात करेंगे तो if we change in configuration in breadth, ठीक है, मतलब वो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, ब्रेड्थ हो जाएगा, ठीक है। यदि मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ तो उस केस में क्या हो जाएगा, मेरा कॉन्फ़िगरेशन वॉल्यूम हो जाएगा। Are you getting this? तो उस केस में केवल आप ये याद रखिए कि change it is the ratio of किसका किसका रेशियो है, change in configuration to the original configuration, either the configuration is length, breadth, height, thickness, whatever, ठीक है, आइदर वॉल्यूम, ठीक है। तो कॉन्फ़िगरेशन कुछ भी हो सकता है, ये बात समझ में आ रही है। तो यदि यहाँ, मैं यहाँ पर लेंथ की बात करता हूँ तो लेंथ में चेंज कितना आया, तो आप बोलेंगे कि एल वन में से यदि मैं एल को माइनस कर दूँ तो मेरा इतना चेंज आया। ओरिजिनल लेंथ कितना था, तो मेरा लेट से एल था, ठीक है, तो वो मेरा क्या निकल जाएगा, strain निकल जाएगा। समझ में आ गई बात। अब यदि यहाँ पर मैं डायामीटर के चेंज की बात करता हूँ तो डायामीटर लेट से इनिशियली मेरा था डी जीरो, मैंने फोर्स अप्लाई किया तो वो क्या हो गया, कंप्रेस हो गया, श्रिंक होगा, ठीक है ना। क्योंकि हम यदि ये कोई ऑब्जेक्ट है आपका, इसको यदि आप क्या कर रहे हो, पुल कर रहे हो, तो पुल करोगे तो दूसरा जो कॉन्फ़िगरेशन है उसके विड्थ जो है या डायमीटर जो है वो कम होगा, लेंथ जो है वो बढ़ेगी यदि मैं टेंसाइल फोर्स लगा रहा हूँ तो, ठीक है। तो घट रही है तो कितनी घटी, तो बोले लेट से कि इनिशियली डी जीरो था, अब वो हो गई मेरी डी वन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, रिडक्शन हुआ, तो हम क्या बोलेंगे, इनिशियल माइनस फाइनल, तो D zero minus D one divided by original configuration क्या था, डी जीरो। तो इस strain को मैं बोलता हूँ लेटरल strain. आगे देखने वाले हैं हम कि कौन-कौन सी strain होती है, क्या होता है, ठीक है, सब कुछ। लेकिन ये आपको समझ में आना चाहिए कि जब भी strain की आप बात करें तो क्या बोलेंगे आप, change in configuration to original configuration. तो मैंने यहाँ लेंथ के रेस्पेक्ट में बात करी तो formula मेरा वही हो गया। Now we comes to the types of strain. तो there are mainly two types of strain. The second one, first one is normal and second one is shear, ठीक है। तो नॉर्मल की पहले बात कर लेते हैं कि नॉर्मल strain कौन-कौन सी होती है। तो नॉर्मल strain होती है टेंसाइल और कंप्रेसिव, ठीक है। तो यदि मैं उसको पुल कर रहा हूँ या पुश कर रहा हूँ, मतलब यदि मैं इसको बाहर की तरफ खींच रहा हूँ तो क्या, या उसको अंदर की तरफ पुश कर रहा हूँ तो क्या, ठीक है। तो there are two types of strain, normal strain, uh, two types of normal strain, that is tensile strain and compressive strain, ठीक है। टेंसाइल strain की बात करें तो लॉन्गिट्यूडनल strain आ जाएगा, ट्रांसवर्स या लेटरल शियर strain आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, deformation in the direction of force, तो हम उसको क्या बोल रहे हैं, उसको क्या बोल रहे हैं, टेंसाइल, ठीक है। टेंसाइल या, अ, लॉन्गिट्यूडनल, या लॉन्गिट्यूडनल कब बोलेंगे हम कि deformation in the direction of force, ठीक है। अब जैसे मैंने डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा हूँ उसी डायरेक्शन में यदि डिफॉर्मेशन आ रहा है तो उसको मैं क्या बोलूँगा, लॉन्गिट्यूडनल strain. ट्रांसवर्स कब बोलूँगा, जब उसका उल्टा हो जाएगा, मतलब यदि मैं, मैं क्या बोल रहा हूँ कि मेरा फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है लेकिन जो भी चेंज आ रहा है वो किस डायरेक्शन में, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आ रहा है, तो उस strain को मैं क्या बोलूँगा, ट्रांसवर्स strain, जिसको हम लेटरल strain भी बोलते हैं। क्लियर है। And the third thing is volumetric strain. Volumetric strain मतलब क्या, वॉल्यूम के कॉन्फ़िगरेशन में क्या चेंज आया, ठीक है। एक मेरा स्टूडेंट था, उसने मेरे से पूछा कि सर वॉल्यूम तो चेंज हो ही नहीं रहा है, तो फिर आप चेंज इन वॉल्यूम क्यों बोल रहे हो। तो मैंने यहाँ पर क्या बोला, वॉल्यूम में चेंज नहीं, मैंने किसने, मैंने क्या बोला यहाँ पर, क्या किसमें चेंज आ रहा है, वॉल्यूम के कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आ रहा है, मतलब लेंथ चेंज हो रहा है, विड्थ चेंज हो रहा है, हाइट चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से वॉल्यूम का कॉन्फ़िगरेशन चेंज हुआ है। Are you getting this? तो ये जो delta V is change in configuration of volume, मतलब ऐसा बोलना चाहिए, ठीक है, बाय ओरिजिनल वॉल्यूम। क्लियर है। अब हम इससे पहले इन सारी स्ट्रेस देखो, लॉन्गिट्यूडनल भी समझ में आता है आपको कि यदि अलॉन्ग the length लगाएँगे तो, लेटरल भी समझ में आता है।
Now we comes to the shear stress. तो shear stress की अपन पहले बात ही कर लेते हैं, इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। तो shear stress होता क्या है, shear strain develop कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, लेट से मैंने एक block A B C D assume कर लिया, ठीक है, और इस पर एक shear force apply किया, ठीक है। shear force apply करने से, shear force मतलब क्या, यदि ये मेरा ऑब्जेक्ट है तो इसके बिल्कुल पैरेलल, ठीक है, इस तरह से लगाया। अब जब मैं फोर्स लगा रहा हूँ तो फोर्स लगाने से क्या होगा कि जो भी इसके बिल्कुल कांटेक्ट में, में जो सरफेस होगा वो ज़्यादा स्लाइड होगा, उसके रिस्पेक्ट में नीचे वाले जो फेसेस होंगे वो कम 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 कम, आ, स्लाइड होने लगेंगे, ठीक है। तो लेट से मैंने एज्यूम किया कि पहले उसका पोजीशन ए बी था तो वो बी अब स्लाइड होके कहाँ पे पहुँच गया है, बी डैश पे, क्लियर है। अब जितना वो डिफॉर्मेशन हुआ तो कहाँ से कितना चेंज आया, बी से बी डैश का चेंज आया, ठीक है। तो उस एंगल को मैं बोल रहा हूँ theta. Are you getting this? तो यदि मैं इस ट्राइंगल की बात करूँ, कौन से ट्राइंगल की, ए बी बी डैश, या इसी तरह से आप B C D C dash की बात कर सकते हो, ठीक है। तो shear strain को समझ रहे हैं अपन। तो shear strain हमेशा रेडियन में होता है, नॉन डायमेंशनल होता है, सेकेंड ऑर्डर टेंसर होता है। इसको आगे समझते हैं। टेन थीटा की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पर यदि टेन थीटा निकालोगे तो क्या होता है, टेन थीटा इक्वल्स टू क्या, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। तो यदि ये मेरा एंगल है तो बेस क्या हो गया मेरे लिए, A B, sorry perpendicular upon base, sorry, ठीक है। चलिए, तो ये मेरे लिए परपेंडिकुलर हो गया बी बी डैश, और ए बी क्या मेरा हो गया बेस, ठीक है। तो B B dash by A B, clear है। तो ये मेरे पास आ गया टेन थीटा को मैं बहुत ही यदि छोटे अमाउंट में, क्योंकि बहुत ही स्लाइट डिफरेंस आएगा, तो उस टेन थीटा को मैं क्या बोल सकता हूँ, थीटा बोल सकता हूँ। तो थीटा क्या हो गया मेरा, B B dash by A B. ये बात समझ में आ गई आपको। अब समझो, तो इसी को मैं क्या बोल रहा हूँ, shear strain बोल रहा हूँ। समझ में आया? इसकी वजह से जो स्ट्रेस डेवलप होगा layers to layer, layers to layer, तो उसको हम क्या बोलेंगे, shear stress. और ये जो बी बी डैश वो मूव कर गया, ठीक है, बी बी डैश वो जो मूव कर गया वो मेरा क्या है, कॉन्फ़िगरेशन में चेंज है, और ए बी क्या है मेरा ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन, मतलब पहले तो स्ट्रेट था, वो क्या हो गया, इंक्लाइंड हो गया, क्लियर है। तो वही हम क्या बोल रहे हैं, change in configuration by original configuration. कुछ कुछ नोटेशन थीटा की जगह हम गामा भी लिखते हैं, तो गामा हमारा shear strain कहलाता है, ठीक है। सपोज अब ये कोई मेरा ब्लॉक था, तो ये मैंने अभी यहाँ पर क्या किया था कि केवल एक ही डायरेक्शन में फोर्स लगाया था, ठीक है, मतलब ये टाउ केवल मेरा टाउ एक्स वाई मान लो, तो टाउ एक्स वाई ही लग रहा था, ठीक है। अब मैंने टाउ वाई एक्स भी लगाया, तो इसकी वजह से भी क्या होगा, डिफॉर्मेशन आएगा, ठीक है। तो लेट से कि इस डायरेक्शन में डिफॉर्मेशन कितना आया मेरा, थीटा वन, और इस डायरेक्शन में भी डिफॉर्मेशन होगी क्योंकि इधर भी फोर्स लग रहा है, तो वो कितना आ गया मेरा डिफॉर्मेशन थीटा टू। तो एक्चुअल में नेट shear strain कितना डेवलप हुआ, तो that is theta equals to theta one plus theta two. ये बात समझ में आ गई। इसी तरह से जब हम strain की बात करते हैं तो यदि एक्स डायरेक्शन में strain लग रहा है तो उसको हम क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन एक्स। वाई डायरेक्शन में लग रहा है तो एप्सिलॉन वाई, जेड डायरेक्शन में लग रहा है तो एप्सिलॉन जेड, ठीक है। इसी तरह से यदि हम जैसे शियर स्ट्रेस की बात करते हैं, ठीक है, तो शियर स्ट्रेस को हम वहाँ पर टाउ से डिनोट करते थे जब हम नॉर्मल स्ट्रेसेस की बात करते थे तो, तो यहाँ पर ये strain है, ठीक है, तो यहाँ पर गामा एक्स वाई क्या है मेरा, शियर strain है in X Y plane and Y Z plane and Z X plane, ठीक है। तो that gamma is represented shear strain, ठीक है, और शियर strain, और ये क्या है मेरी नॉर्मल strain है, epsilon x, epsilon y, epsilon z. तो यदि मैं इसका मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन करता हूँ तो आप इसको कुछ नहीं, आपने यदि वो वाला मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन आपको याद है तो उस वाले मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन से ही आप ये भी याद रख सकते हैं, ठीक है। क्यों एक एक्स्ट्रा चीज़ याद रखना है, क्लियर है। तो क्या सिग्मा को सीधा सीधा रिप्लेस कर दो किससे, एप्सिलॉन से, और टाउ को रिप्लेस कर दो किससे, गामा बाय टू से। तो वहाँ पर हमारा क्या था, सिग्मा एक्स टाउ, मैं केवल एक ही लाइन लिखूंगा, tau X Y tau X Z, ठीक है, यही था। तो देखो अब मैं रिप्लेस क्या कर रहा हूँ, सिग्मा को किससे रिप्लेस कर रहा हूँ, एप्सिलॉन से, तो क्या बन गया, मैं एप्सिलॉन एक्स, और टाउ एक्स वाई को किससे रिप्लेस करूंगा, गामा को रिप्लेस, इसको टाउ को रिप्लेस कर रहा हूँ गामा बाय टू से, तो क्या हो जाएगा, gamma X Y by two, gamma X Z by two. इसी तरह से यहाँ पर क्या होता है, अगली टर्म लिखता तो क्या आता है, that is tau Y X, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, gamma Y X upon two. ये यहाँ पर क्या आता मेरा सिग्मा वाई, तो सिग्मा वाई किससे रिप्लेस हो गया, एप्सिलॉन वाई से। यहाँ पर क्या होता, यहाँ पर होता मेरा टाउ वाई जेड, तो यहाँ पर क्या आ गया, gamma Y Z upon two. इसी तरह से tau Z X, gamma Z X upon two, gamma Z Y upon two and epsilon Z. आगे बढ़ते हैं, now we comes to the state of strain, ठीक है। तो स्टेट ऑफ strain, तो ये जो था मेरा ये three D state of strain ही था, ठीक है ना। तो ये मेरा थ्री डी में था, अब यदि मैं इसको टू डी में लिखूंगा तो वो टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स मेरा बन जाएगा, क्लियर है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अच्छा वन मिनट, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं ये कि हुक्स लॉ की यदि हम बात करते हैं तो हुक्स लॉ क्या होता है भैया, ये तो सबको पता है कि हमारा विद इन इलास्टिक लिमिट क्या होता है, stress is directly proportional to strain. If load is removed body, load is remove तो body will assume to original shape, मतलब ऐसा होता नहीं एक्चुअल में, लेकिन हम एज्यूम करके चलते हैं कि वो उसके ओरिजिनल शेप में आ जाता है, ठीक है। तो स्ट्रेस को यदि मैं इस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाता हूँ तो क्या आ जाता है, stress equals to E into strain आ जाएगा, क्लियर है। और ई क्या है मेरा, यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी या मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ठीक है। Sigma equals to E into epsilon. अब एप्सिलॉन को मैं क्या बोल सकता हूँ, डेल्टा अपॉन एल, क्योंकि मैंने क्या बोला, डेल्टा मतलब मेरा चेंज इन लेंथ है by original length, E as usual, और सिग्मा क्या होता है मेरा पी अपॉन ए। तो मैं यहाँ से क्या निकाल सकता हूँ, डेल्टा मतलब change in length equals to P L upon A E.
This formula is very much important, ठीक है। तो यहाँ से आपको चेंज इन लेंथ यदि निकालना है तो आप निकाल सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई आपको ये बात। आगे बढ़ते हैं, पॉइजन्स रेशियो की बात करते हैं। तो यहाँ पर लेटरल strain और लेटरल strain और जो अपना लॉन्गिट्यूडनल strain था, इन दोनों के बीच में एक रिलेशन होता है। उस रिलेशन को हम डिफाइन करते हैं बाय दी पॉइजन्स रेशियो। तो पॉइजन्स रेशियो का इंपॉर्टेंस क्या है कि लेटरल strain और लॉन्गिट्यूडनल strain, इन दोनों में रिलेशन बता रहा है वो अल्टीमेटली, ठीक है, कि ये कितने प्रोपोर्शन में होगा या किस रेशो में होगा। क्लियर है। तो पॉइजन्स रेशियो क्या है, it is the ratio of lateral strain to the longitudinal strain. अब माइनस क्यों लगाया, क्योंकि लॉन्गिट्यूडनल यदि मैं बात करता हूँ कि लॉन्गिट्यूडनल पॉजिटिव है, मतलब आपने लेट से, सॉरी एक सेकंड, लेट से कि आपने क्या किया कि ये आपका कोई ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे यदि आपने अवे फ्रॉम द फोर्स लगा दिया इस तरह का, तो क्या हो जाएगा, एक लॉन्गिट्यूडनल तो बढ़ रहा है लेकिन लेंथ तो बढ़ रही है, लेकिन उसका जो डायामीटर है वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, तो मतलब वो माइनस इसलिए आया है, ठीक है। तो लेटरल strain क्या हो जाएगा, D one minus D zero upon D zero. क्यों, क्योंकि हम क्या बोलते हैं, change in configuration to original configuration. तो इनिशियल यदि मैं बोल रहा हूँ कॉन्फ़िगरेशन में चेंज कितना आया, तो D one minus D zero by D zero. इसी तरह से फाइनल यदि मेरा डी वन है तो इसी तरह से यहाँ पर हम बात करें लॉन्गिट्यूडनल strain की, तो क्या आ जाएगा, L one minus L zero upon L zero. Clear है। तो ये मेरा रेशो होता है किसका, पॉइजन्स रेशो है, ठीक है, लेटरल strain और लॉन्गिट्यूडनल strain का, ठीक है। इस पर बेस भी एक बार क्वेश्चन पूछ चुके हैं, ठीक है, गेट में भी और IES में भी, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसको लाइटली मत लीजिएगा, क्या रे ये formula तो बिल्कुल सड़ा सा है, ठीक है, पर इस पर भी बेस्ड क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो आप इसको डोंट टेक इट लाइटली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो now we comes to the volumetric strain. तो वॉल्यूमेट्रिक strain की बात करें तो change in volume to the original volume. Let's say कि मैंने कोई एक क्यूबिकल बॉक्स ले लिया, क्यूबिकल बॉक्स में मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि उसका लेंथ एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में और जेड डायरेक्शन में कोई फोर्सेस लग रहे हैं, ठीक है। अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि एक्स डायरेक्शन में तो ओरिजिनल वॉल्यूम की वॉल्यूम क्या हो जाएगा उसका, एक्स वाई जेड, मतलब X into Y into Z. Are you getting this? तो यहाँ पर ये ओरिजिनल वॉल्यूम लिखा है, ये कॉमा नहीं है, ठीक है। X one Y one Z one उसका इनिशियल वॉल्यूम लिखा है, ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। तो इनिशियल वॉल्यूम हो गया मेरा V into V equals to X into Y into Z, ठीक है। अब मैं क्या बोलता हूँ कि उसमें कुछ मैंने जब उसको पुल किया तो उसकी लेंथ में चेंज आया, विड्थ में चेंज आया और थिकनेस या हाइट में चेंज आया, ठीक है। तो उनकी वजह से जो उसके डायमेंशन थे वो चेंज हो गए। तो क्या चेंज हो गए, तो बोले एक्स वन जो था वो एक्स वन क्या बन गया, एक्स प्लस ई एक्स, ठीक है। वाई क्या बन गया, तो Y one plus E Y. इसी तरह से जेड क्या बन गया मेरा, जेड क्या बन गया, Z one plus E Z. Clear है, ये बात समझ में आ रही है आपको? ये आया कैसे है, ये हमारे सिंपल उसी जो हमने कॉन्फ़िगरेशन देखा है उसी कॉन्फ़िगरेशन से देखा। जैसे कि मैंने strain की एग्जांपल ले लूँ तो एल वन मेरा चेंज इन लेंथ है minus L zero by L, तो इसका इधर इंटू कर दिया और इस एल जीरो मतलब ये भी मेरा एल जीरो है, एल जीरो का इधर इंटू कर दिया, एल जीरो उठ के इधर आ गया तो प्लस में चले जाएगा, एल जीरो दोनों में से कॉमन ले लिया तो वन प्लस एप्सिलॉन बाहर बचेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर एल वन की वैल्यू यदि देखोगे आप तो एल वन की वैल्यू क्या बचेगी आपके पास, L zero one plus epsilon, ठीक है, ये आएगी ना एल वन की वैल्यू। तो इसी तरह से X one Y one Z one ऐसे आया है, क्लियर है। तो यहाँ पर मेरे पास चेंज इन वॉल्यूम आ गया, मतलब we one आ गया, तो हम क्या बोलेंगे कि हमारा वॉल्यूमेट्रिक strain क्या हो गया, सॉरी वॉल्यूमेट्रिक strain क्या हो गया, change in volume by original volume. तो वो चेंज इन वॉल्यूम क्या निकाला हमने, we one निकाला, ओरिजिनल वॉल्यूम कितना था, वी था, तो V one minus V upon V, clear है। We one की वैल्यू उठा के पुट कर दी, वी की वैल्यू उठा के पुट कर दी, वी की वैल्यू उठा के पुट कर दी, एक्स वाई जेड ऊपर से कॉमन ले लिया, एक्स वाई जेड से एक्स वाई जेड क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो फाइनली मेरे पास बचेगी कौन सी टर्म, ये टर्म बचेगी one plus, sorry one plus one plus E X, ये वाली टर्म बचेगी ना मेरे पास, ठीक है। कौन सी टर्म, ये बचेगी one plus E X, one plus E Y, one plus E Z, और यहाँ पर बचेगा माइनस का वन। अब मैं क्या करूँ, इसमें इंटू कर दूँ तो वन इंटू वन वन हो जाएगा, one plus E one into E X E X हो जाएगा, प्लस इसका इसमें इंटू, इसका इसमें इंटू, इसका इसमें इंटू। देखो तो लास्टली यहाँ पर जो टर्म्स कुछ आएगी तो आपके पास आ जाएगी E X into E Y, इस तरह की टर्म्स भी मिलेगी, और फाइनली एक और टर्म मिलेगा E X into E Y into E Z, ठीक है। तो ये strain बहुत ही माइनर होता है, मतलब बहुत ही आप बोल सकते हो कि कम होता है, मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि ten to the power minus four M M मिल रहा है या ten to the power minus two M M मिल रहा है, ठीक है। तो उस केस में क्या, यदि आपने ten to the power minus two से और ten to the power minus two का इंटू कर दिया तो और छोटी हो जाएगी टर्म। तो उन टर्म्स को हम क्या करके चल रहे हैं, नेग्लेक्ट करके चल रहे हैं, क्लियर है। तो फाइनली जो मेरे पास आंसर आता है, मतलब जो निकल कर आता है, यहाँ पर वन से ये, ये अगेन वन मुझे मिलेगा, तो इस वन से एक ये वन लास्ट वाला वन कैंसिल हो जाता है। तो वॉल्यूमेट्रिक strain क्या आ जाएगा, ई एक्स, ई वाई और ई जेड आ जाएगा, क्लियर है। यदि ये मेथड नहीं समझ आए तो सेकंड मेथड पे चलते हैं कि भैया हमने देखो क्या कर लिया, हमारे पास ओरिजिनल वॉल्यूम था वी एक्स वाई जेड, ठीक है, मैंने चेंज इन वॉल्यूम मतलब उसका डिफरेंशिएशन कर दिया, डी वी निकाल रहा हूँ मैं, देखो डी एक्स का किया तो वाई जेड कॉन्स्टेंट, वाई का किया तो एक्स जेड कॉन्स्टेंट और जेड का किया तो एक्स वाई कॉन्स्टेंट, ठीक है। ये बात समझ में आती है। अब हमको क्या, ये हमारे पास चेंज इन वॉल्यूम आ गया। हम वॉल्यूमेट्रिक strain क्या बोलते हैं, चेंज इन वॉल्यूम मतलब change in configuration of volume, ठीक है, टू द ओरिजिनल वॉल्यूम। तो ये इसको डी वी बाई वी आ जाएगा, वी क्या है मेरा एक्स वाई जेड, तो देखो इसको सबको पूरे को एक्स वाई जेड से डिवाइड करके देखो, तो एक्स वाई जेड से वाई जेड वाई जेड गया तो D x upon x, D Y upon Y, D Z upon Z, ठीक है। तो डी एक्स अपॉन एक्स मतलब क्या, एप्सिलॉन एक्स, क्योंकि चेंज इन लेंथ, तो एक्स में चेंज आया ना, तो डी एक्स अपॉन एक्स क्या हो जाएगा, epsilon x, D Y upon Y क्या हो जाएगा, epsilon Y, D Z upon Z क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन जेड, ठीक है। इसी तरह से हमने यदि देखा तो क्यूबॉइड के लिए क्या हो जाएगा, जैसा हमने ऊपर देखा एक्स वाई जेड, वहाँ पर क्या हो जाएगा, length into breadth into height, ठीक है। तो यदि मैं क्यूबॉइड के लिए निकालता हूँ तो ये आ जाता है, ठीक है। If we go for the cylinder, तो यदि मैं सिलेंडर के लिए जाता हूँ तो क्या हो जाएगा, तो देखो वॉल्यूम एक्चुअल में सिलेंडर का क्या होता है, V equals to pi by four D square into H, ठीक है। मैंने इसको क्या किया with respect to D V, मैं इसको डी वी निकालना चाह रहा हूँ ना, चेंज इन कॉन्फ़िगरेशन, तो पाई बाई फोर तो मेरे लिए कांस्टेंट है। मैंने एक बार उसको डी स्क्वायर को कांस्टेंट रखा, एच के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया, फिर एच को कांस्टेंट रखा, डी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया, ठीक है ना। तो देखो डी स्क्वायर को छोड़ा तो D square as it is, D H का किया तो क्या आ गया, एच का किया तो डिफ्रेंशिएशन क्या आ गया मेरा डी एच, प्लस एच को ऐसा कैसा छोड़ दिया, डी स्क्वायर का किया तो डी स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू इंटू डी और डी डी, मतलब ये डिफ्रेंशिएशन है किसका, डायामीटर का। क्लियर है। हमारा formula क्या था, change in volume to original volume. अब इसको इस वाले वॉल्यूम से डिवाइड कर दो, डी वी बाई we कर दो, पाई बाय फोर से pi by four cancel, D square into D H plus two H D into D by this. अब देखो डिवाइड करो तो ये क्या हो जाएगा, जब पहली वाली टर्म इससे कैंसिल हो जाएगी तो डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या मुझे फर्स्ट वाली टर्म में डी एच बाय एच, ठीक है। तो ये आ गई आपकी फर्स्ट वाली टर्म। सेकंड वाली टर्म में क्या हो जाएगा, एक एच कैंसिल हो जाएगा आपका, एक डी कैंसिल हो जाएगा, तो two, two into D by D is this, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा volumetric strain in case of cylinder क्या आ जाएगा, चेंज इन लेंथ मतलब longitudinal strain plus two times of diametral strain. Clear है। अब आगे बढ़ते हैं, स्फीयर के लिए बात करें तो स्फीयर के लिए केस में क्या हो जाएगा, स्फीयर के केस में देखो यहाँ पर ये जो लेंथ में चेंज आ रहा था वो भी किस में चेंज हो जाएगा, डायामीटर में चेंज। तो अल्टीमेटली दो डायामीटर तो पहले से था, एक डायामीटर और जुड़ गया तो कितना आ जाएगा, three times of E D. आप इसको कर भी सकते हो, मतलब जैसे आप वॉल्यूम एज्यूम कर लो, इतना आया उसका वॉल्यूम, तो वॉल्यूम निकाल लो, वॉल्यूम को फिर एक बार डिफ्रेंशिएट करो, डिफ्रेंशिएट करने के बाद उसको डिवाइड कर दो, किससे।